तीन चीज़ों पर अगर ख़ास ध्यान दें तो suji ka halwa एकदम परफेक्ट बनता है। सबसे पहली बात कि सूजी के हलवे में एकदम परफेक्ट नमी होनी चाहिए, बिल्कुल भी सूखापन नहीं होना चाहिए। सूजी के हलवे में चमक होनी चाहिए और सूजी का जो हलवा है एकदम दानेदार टेक्सचर हो वैसा बने, यानी उसमें पानी आप बराबर मात्रा में डालें, किस तरीके से उसकी भुनाई हो रही है। ख़ास तौर पे जब भोग के लिए प्रसाद चढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हलवा बनाना होता है और इसे बांटते बांटते हलवा ठंडा हो जाता है तो कितनी बार हलवा आपने देखा होगा कि काफ़ी चिपके चिपके से हो जाते हैं। लेकिन अगर हलवा अच्छे से बनाया जाए, कुछ ट्रिक्स यूज़ करके बनाए जाएँ, तो हलवा एकदम दानेदार टेक्सचर का ठंडा होने के बाद भी बना रहता है। तो यही रेसिपी आज मैं आपको बताऊंगी और perfect maap ke saath 1 kilo suji ka halwa banana बताऊंगी। तो पूरी रेसिपी ध्यान से देखिए। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी वाली पैन ले ली है और इसमें मैं डाल दूँगी देसी घी। तो करीब 1 कप के बराबर देसी घी डाल दिया है। साथ ही साथ आधा कप मैंने बारीक कटे हुए काजू और बादाम डाल दिए हैं। तो इनको हल्का सा सुनहरा होने तक भून लूँगी। थोड़ा सा भून जाए उसके बाद इसमें मैंने एक चौथाई कप के बराबर किशमिश डाल दी है। तो इनको भी काजू और बादाम के साथ थोड़ा सा भून लूँगी और जैसे ही किशमिश फूल जाएगी तो इन ड्राई फ्रूट्स को मैं यहाँ पर देसी घी में से निकाल कर एक प्लेट में रख लूँगी। फिर आगे चलते हैं। तो अब यहाँ पर सूजी भूनना है। तो सूजी भूनने के लिए मैंने यहाँ पर फिर देसी घी नहीं डाला है, करीब 1 से 1.5 कप के बराबर तेल डाला है। तो तेल से suji ka halwa एकदम मॉइस्ट बनता है, उसमें चमक अच्छी बनी रहती है। लेकिन ख़ास बात का ध्यान ये दें कि जो तेल यूज़ कर रहे हो अनफ्लेवर्ड ऑयल हो, जैसे कि राई का तेल यूज़ नहीं करना होता है, तो कोई भी अच्छी क्वालिटी का अनफ्लेवर्ड ऑयल यहाँ पर यूज़ कर लें। यहाँ पर ये देखिए मैंने सूजी भी यहाँ पर पैन में डाल दिया है अच्छे से मिक्स करके। अब सूजी को तब तक भूनूंगी जब तक कि इसमें अच्छा सा गोल्डन रंग ना आ जाए। सूजी एकदम अच्छे से भुने, इसके लिए आप आंच को एकदम धीमे फ्लेम पे रखें, तभी सूजी एकदम अच्छे से भुनती है। तो यहाँ पर अब मैंने ले लिया है 2.5 लीटर के बराबर पानी एक भगोने में। तो सूजी मैंने यहाँ पर अगर 1 किलो ली है तो 2.5 गुना पानी लिया है और इसमें मैंने 1 किलो चीनी डाल दी है। तो यहाँ पर मेरे पास 1 किलो चीनी का पैकेट था तो उसी को मैंने पलट लिया है। अगर आपके पास 1 किलो चीनी का पैकेट इस तरीके से नहीं है तो आप किराने की दुकान से 1 किलो का पैकेट ले सकते हैं, या अगर आपके पास छोटा वेइंग मशीन हो तो उस पर वज़न करके 1 किलो अलग कर लें। और यहाँ पर ये देखिए बीच-बीच में चलाते हुए सूजी को भूनना है। तो सूजी शुरुआत में आप देखेंगे कि इसका जो टेक्सचर है थोड़ा सा ज़्यादा दानेदार होने लगा है, थोड़ी फूलने लगी है और एक सफ़ेद टेक्सचर जैसा आने लगा है। तो जैसे जैसे सूजी की नमी कम होने लगेगी वैसे वैसे सूजी का जो रंग है, टेक्सचर है, ये बदलने लगेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भूनते हुए करीब पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। आँच को अभी मैंने धीमे फ्लेम पे रखा हुआ है और सूजी का टेक्सचर आप देख सकते हैं थोड़ी ज़्यादा फूली फूली दानेदार और ज़्यादा सफ़ेद दिख रही है। यहाँ पर चीनी भी देखिए घुल चुकी है, लेकिन अभी एक उबाल आने तक इसे और थोड़ा सा पकाऊंगी। यहाँ पर सूजी को भी ये देखिए चलाते हुए करीब दस मिनट हो चुका है। अब इसके बाद सूजी धीरे धीरे रंग बदलना शुरू करेगी, यानी हल्की गोल्डन होने शुरू हो जाएगी। दूसरी तरफ ये देखिए चीनी की चाशनी में भी उबाल आ गया है। तो अब मैं यहाँ पर आंच को बंद कर दूंगी। चाशनी तैयार है। चाशनी का कोई तार नहीं चढ़ाना है, बस चीनी घुल जाए उतना ही पकाएं और उबाल आने तक पका लें। सूजी का रंग देख सकते हैं आप, हल्का सा गोल्डन दिख रहा है, लेकिन अभी से थोड़ा सा और इसे भूनूंगी, थोड़ा और डार्क कलर तक इसे ले जाना है। एक बार अपने मनचाहा रंग आ जाए तब मैं इसमें डाल दूंगी चीनी और पानी का घोल। ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी और सावधानी से डालें क्योंकि चाशनी भी काफ़ी गर्म है और सूजी भी एकदम गर्म है, तो काफ़ी ज़्यादा छींटे उड़ते हैं, तो थोड़ा थोड़ा करके डालें और इसे मिक्स करते रहें। और पूरी चाशनी डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि चाशनी यहाँ पर हमने पका कर डाली हुई है और काफ़ी गर्म है, तो अब यहाँ पर हलवा को बनने में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। बस तीन से चार मिनट में सूजी एकदम अच्छे से फूल जाएगी और हलवा हमारा बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर फ्लेवर के लिए मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है और ये देखिए करीब तीन से चार मिनट हो चुके हैं, हलवा लगभग पक गया है। अभी एक मिनट और इसे पका लूँगी तो एकदम परफेक्ट टेक्सचर आ जाएगा। ये देखिए थोड़ा सा देसी घी मैंने ऊपर से डाल दिया है फ्लेवर के लिए। तो इस तरीके से आप बराबर मात्रा में तेल और घी का यूज़ करें तो हलवा जो है एकदम परफेक्ट बनता है और प्रसाद के लिए ख़ास तौर पे इस तरीके से हलवा काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। जल्दी जल्दी में काफ़ी लोग हलवा में ठंडा पानी डालकर उसे उबाल देते हैं, तो इससे क्या होता है कि पानी में उबाल ठीक से आता नहीं है और सूजी पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इस तरीके से जो हलवा बनता है उसकी शेल्फ़ लाइफ बहुत कम होती है, जल्दी ही ख़राब भी होने लगता है। लेकिन चाशनी पकाकर अगर आप डालेंगे तो suji ka halwa जो है दानेदार तो बनेगा ही, साथ ही साथ इसकी शेल्फ़ लाइफ भी काफ़ी अच्छी हो जाती है। ठंडा होने के बाद भी हलवा का जो टेक्सचर है एकदम बिल्कुल इसी तरीके से दानेदार बना रहेगा, अच्छी सी चमक रहेगी और काफ़ी मॉइस्ट रहेगा। तो यहाँ पर ये देखिए हलवा बन गया है, इस पर मैंने ड्राई फ्रूट्स भी डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर लिया। तो अब यहाँ पर हलवा को एक बड़े भगोने में मैं निकाल लूँगी। ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट से मैंने गार्निश भी कर लिया है। ये हलवा जो है मैं प्रसाद के लिए बना रही हूँ, तो साथ ही साथ सोचा वीडियो बना लूँ जिससे कि आपको एकदम परफेक्टली 1 किलो हलवा किस तरीके से बनाते हैं सही माप के साथ पूरा वीडियो मैंने आपको बताया है। तो जब भी आपको suji ka halwa banana हो तो इस ट्रिक के साथ ज़रूर बनाएं, सबको बहुत टेस्टी लगेगा, बहुत पसंद आएगा और आप खुद भी खुश रहेंगे, सब आपकी तारीफ़ करेंगे। तो आप इस रेसिपी को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, इस ट्रिक को शेयर करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में इस तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.